हलो फ्रेंड्स मैं हूँ नेहा और मेरे चैनल नेहा जायर्वेदिक टिप्स पर आपका स्वागत है बड़े बुजुर्गों द्वारा बताई गई वहुद ध्यान देने योग्य जरूरी बातें नमबर एक आप जमीन पर जब भी बैठें पीना टेक के बैठें इससे मसस मजबूत होते हैं नमबर दो सेव का सिर्का बालों को बढ़ाने में मदद करता है इसे अपने बालों की जड़ों से सर तक लगाएं यह बालों को मुलायम और समकदार बनाता है और एसकेल्प को हल्दी बनाय रखता है नमबर तीन अगर आपके जोडों में दर्द हो तो हल्दी का लेप लगा कर गरम कपड़े की पट्टी बांधने से दर्द में आराम मिलता है नमबर चार एक छोटा सा टुकड़ा अनार की छेके का अच्छी तरह से सीख कर चबाएं इससे खासी और एलर्जी में रहत मिलती है नमबर पांच राद को सोने से पहले दूद की मलाई अपने चेहरे पर लगाएं इससे जाईया दूर हो जाएंगे नमबर छे, खाना खाने के बाद थोड़ा सा गुण खाएं इससे खाना जल्दी हजम हो जाएगा नमबर साथ, अंजीर में फाइवर भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो कब्ज की समस्या को ठीक करने में मदद करता है इसके अलावा, अंजीर में फाइवर की भरपूर मात्रा होती है जिसके वज़र से आपके पेट को लंबे समय तक भरा हुआ रखती है अगर आपकी इसकेन रुखी और सावली पढ़ने लगे तो रोजाना रात को सोने से पहले आपकी अपनी इसकेन पर कच्चा दूद लगाएं इससे आपको बहुत फैदा मिलेगा एक चमच एलेवेरा खाने से बहुत फैदा होता है और इससे वज़न कम करने में मदद मिलती है एलेवेरा सरीर में मजूद गंदगी को साफ करता है साथ ही डाइजेशन में सुधार लाता है उल्टा सोने से सांस लेने में दिक्कत होती है और रीट की हड़ी में दर्द हो सकता है इसलिए उल्टा सोने से परहेज करें अगर जुकाम की वजह से नाक नाख खुल रहा हो तो अजवाइन को हलका गरम करके नाक के साथ लगा कर सुंगे इससे आपकी नाक खुल जाएगी अगर काम करने के बाद थकावट महसूस होने लगे तो एक दो पुदिने की पत्ते चबाले अगर आप रोज खीरा खाएंगे तो आपका डाइजेशन अच्छा रहेगा डाइट में खीरा सामिल करने से आपकी सरीर में पानी की कमी नहीं होगी और इसमें मौजूद फाइवर कब्ज की समस्या को दूर करके पेट साफ रखने में मदद करता है नमबर 14 हमेशा तरबूज खाने से पहले पानी पीए बाद में पानी पीने से सरीर को नुकसान पहुचता है नमबर 15 अगर आपका सरीर हर समय ठंडा रहे तो जान लें आपको खून की कमी है नमबर 16 अगर अपने वजन को कम करना चाहते हो तो तीन बीज जितनी हो सके जरूखा है निम्बू, खीडा और बंदागोही नमबर 17 जिन लोगों को खून की कमी हो उन्हें अनार और चुकंदर का जूस पीना चाहिए नमबर 18 जिन लोगों को खारिस की दिक्कत रहती हो तो बदाम का तेल लगा कर सो जाएं इससे खारिस में अराम मिलता है नमबर 19 प्याज का सेवन करने से दिल की बिमारी का खत्रा कम रहता है नमबर 20 लहसुन और नमक दोनों को मिक्स करके अपने दांतों पर मिलाएं इससे दांत साफ हो जाएंगे नमबर 21 रात को चाय पी कर नहीं सोना चाहिए इससे पेसाब में इंफेक्शन हो सकता है नमबर 22 अगर आपके बाल जढ़ने लगें तो चावल के पानी से बालों को ध्यूएं इससे बालों का जढ़ना खत्म हो जाएगा नमबर 23 कड़वी चीजों के सेवन से सेहत अच्छी रहती है और ज्यादा मीठी चीजे खाने से इंसान जल्दी बिमार पढ़ने लगता है नमबर 24 मीठी और गर्म चीजे खाने से बाद पानी पीना दातों को नुकसान पहुँचाता है नमबर 25 रोजाना एक गलास गर्ने का जूस पीना चाहिए गर्ने का जूस हाजमे के लिए बहुत थैदिमंद होता है नमबर 26 अगर पेट की दिक्कत रहती हो तो सफेट आटे की बजाय चक्की का आटा इस्तिमाल करे नमबर 27 कमर दर्द की दिक्कत हो तो नहाने से कुछ देर पहले सरसो के तेल से कमर की मालिस करे और फिर गुर्णूने पानी से नहाए इससे आपको बैक पेंसे काफी अराम मिलेगा नमबर 28 अगर हाथ पेर सुन हो जाने की दिक्कत हो तो एक चमस सहद और आधे निम्बो का रस एक गलास पानी में मिला कर कुछ दिनों तक नगतार पिए इससे आपको बहुत अराम मिलेगा नमबर 29 रोजाना अपने हाथों की हाथेलियों और पैरों के तलवे पर तेल लगा का सोने से पूरे दिन की ठकावट दूर होती है और नेंद भी अच्छी आती है नमबर 30 नारियल के तेल में थोड़ा सा निम्बो का रस मिलाएं और अपने होठों पर लगाएं इससे होठों को कालापन दूर हो जाएगा और आपके होठ मुलायम और सुन्दर हो जाएंगे नमबर 31 सुबह उठकर हरी घास पर नंगे पाउं चलने से आखों की रोशनी तेज होती है और दिमाग को ठंडक मिलती है नमबर 32 अगर आवाज बैठ जाए तो लौंग का दाना चुसें आवाज जल्दे ही खोल जाएगी नमबर 33 अगर गले में खरास हो रही हो तो चौकलेट खाएं इससे खरास में आराम मिलता है नमबर 34 चेहरे की चमक लाने के लिए आप पानी ज्यादा पिएं इससे आपके चेहरे की इसकीन भी साफ हो जाएगी नमबर 35 सदी जो काम ना छोड़ रहा हो तो एक मुठी भूने चुई चने रुजाना खाएं नमबर 36 हल्दी हड़ियों की तकलिफ में बहुत मददगार होती है गरम दूद में हल्दी मिलाकर पीने से जोड मजबूत होते हैं और सुजन कम करने और जक्म भरने में मदद मि अगर मुठ पक जाए या मुठ में छाले निकलाएं तो एक दू दिन सुखी धनिया चुशते रहने से अराम मिलेगा नमबर 38 रुजाना छोटी इलाची का सेवन करने से दिल के दर्द में राहत मिलती है नमबर 49 मचली के साथ यह चीज ना खाएं दही चाच आइसक्रीम ब खासी में चौकलेट खासी की सीरप की तरह असर करती है इसलिए सर्दी की खासी में चौकलेट खाया करें नमबर 41 आपको सोने से पहले अपने हाथों पैरों पर जैतून की तेल से मालिस करें इससे आपको बहुत आराम मिलेगा नमबर 42 खरबूजा खाने के बाद थोड़ा सा नमक चाट ले तो आपको बद हजमी नहीं होगी नमबर 43 अगर आपका पीट बढ़ रहा हो तो रोजाना फालसे का सेवन करें इससे आपको लाब मिलेगा नमबर 44 मेथी और पालक का सेवन जरूर करें यह दोनों ही सरीर के लिए बहुत फैदमंद होती है नमबर 45 अगर आप हमेशा के लिए जुवों से बचना चाहते हो तो नीम की पतियों को पीश कर उसका रस निकाल ले इस रस को बालों में अच्छी तरह से लगाकर रखने से जुवे मर जाती है नमबर 46 जो लोग आठ घंटे से कम नींद लेते हैं वह लोग ज्यादतर बेचैनी और डिप्रेशन में रहते हैं नमबर 47 एक गलास दूद में दो से तीन खजूर एक चमस देशी घी और थोड़ा सा गुण मिला कर इसको गरम कर ले और फिर ठंडा करके पीएं इससे सरीर की कम जोड़ी और खून की कमी दूर हो जाएगी नमबर 48 अगर आप मैदे की तकलिफ से बचना चाहते हो तो खाना खाते समय पानी ना पीएं नमबर 49 रुजाना सुबह थोड़ी सी सहत का सेवन करने से सरे की कई बीमारियां कम हो जाती हैं नमबर 50 अगर ब्लड प्रेसर लो हो जाए तो पानी में थोड़ा सा नमक और चीनी मिलाकर घूल बनाकर पीएं इससे आपको अराम मिलेगा नमबर 51 चहरे को चमकदार बनाने के लिए रोजाना अपने चहरे पर दही को मलें इससे आपका चहरा चमक जाएगा नमबर 52 रोजाना सुर्मा ल जाना निहार मूह निम्बो का पानी पीएं इससे पेट का भारिपन दूर होगा और गैस की दिक्कत भी दूर हो जाएगी नमबर 54 अगर कोलेस्ट्रॉल लेबल बढ़ गया हो तो बदाम का सेवन करें इससे कोलेस्ट्रॉल कम हो जाता है नमबर 55 चेरे की जहाईयां और दा जातों का पीलापन से बचाना हो तो निम्बू का रस लगाए इससे दाग धब्बे और पीलापन साफ हो जाते हैं नमबर 56 खीरी का सेवन करना बहुत फैदमंद होता है रोजाना खीरी का सेवन करने से वजन नहीं बढ़ता है नमबर 57 उन लोगों को गुर्दे की समस्या ज्यादा होती है जो लोग रात को सोने से पहले पिसाब करके नहीं सोते हैं नमबर 58 अगर अपने बाल समय से पहले सफेद होने से वचाने हैं तो रात को सोने से पहले कुछ बुंदे बदाम रोगन की दूद में डाल कर पीएं ऐसा करने से कुछी दीनों में बाल सफेद हो से छुटकारा मिलता है नीम का जूस डियाविटीज को काफी हद तक कंट्रोल कर सकता है इसके सेवन से हड़ियां और मांस्पेसियां भी मजबूत बनती है नमबर साथ अगर अचानक बहुत ज्यादा वुखार हो जाए तो कद्दू के टुकड़े काटकर उसे माथे पर कम हो जाएगा नमबर 61 अगर आपके सरी में कमजोडी महसूस होती हो तो रूजाना दूद का सेवन जरू करें इससे आपको बहुत पैदा मिलेगा नमबर 52 पेट भरकर खाना खाने की यादत हाजमे को बिगारती है दोस्तों आपको यह जनकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉ वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को जरू दबाएं जिससे आप मेरे नए वीडियो को देख पाएंगे धन्यबाद दोस्तों